नमस्कार मेरे यूटूब चैनल में आप सबों का स्वागत है आज हम लोग चंदरकला बनाएंगे होली आने वाला है सबसे पहले आप सबों को हैपी होली तो चंदरकला अब ये गुजिया ये सब होली में बहुत ही प्रसिद है बनता है हर घर में तो मैं सोची ये वीडियो डालू इसलिए मैं चंदरकला बनाई हूँ देखे कितना अच्छा लग रहा है देखने में ये गुजिया का ही दूसरा रूप है थोरा सा अलग सा है बस इतना ही फरक है बांकी कोई नहीं है सब उसी तरह बनता है तो ये मैं खोए वाला मावा का चंदरकला बनाऊंगे इस को मैं गाढ़ा करके आधे पर ले आई हूँ अब इसमें मैं मिल्क पाउडर चार से पांच चमच डालूंगी ओ दस से पंदरा मिनट में हमारा मावा खोवा बन कर तयार हो जाएगा जो आसानी होती है नहीं तो अगर केवल दूद का हम बनाएंगे तो काफी टाइम लग ज से भी थोरा कम हो गया है एक लीटर से के आसपास आया है अब इसमें मैं मिल्क पाउडर डालूंगी कोई भी मिल्क पाउडर ले लेंगे बाजार में मिलता है हमें बरा लाना हो तो लाए ना तो छोटे में भी बना करके डाल सकते हैं और यह फुल क्रीम में बनाएंगे तो ज्यादा क्रीमी लगता है और बनता भी ज्यादा है इसलिए थोरा सा ये ध्यान देना होगा और अगर आप लोगों को वीडियो मेरा अच्छा लगे तो मेरे चैनल को जरूर सस्क्राइब कीजिए लाइक कॉमेंट भी कीजिए और अगर आप फेस्बुक पर हैं तो कामनास कीचेन के नाम से मेरा पेज है वहाँ भी जाकर एक बार जरूर देखिए वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को जरूर सस्क्राइब करें यह मैं मिल्क पाउडर मिला रही हूँ इसको मैं इसी में मिलाऊंगी कोई गां ठूठ नहीं गुठली परता है आराम से मिल जाता है और इसको हम गाढ़ा कर लेंगे चला करके यह बराही सरल तरीके से घर में बन जाता है और काफी टेस्टी भी होता है तो एक बार जरूर आप लोग बनाए और कैसा लगा जरूर बताए अब मैं इसको कराही में पलट लूँगी क्योंकि उसको गाठा करने में वो पतीले में सही नहीं होता तो इसमें मैं दो चमच गी डाली हूँ और इसी में उसको पलट दूँगी और इसी में चला करके गाठा करूँगी मैं इसको छोरेंगे नहीं अगर रुक जाएंगे चलाना तो यह नीचे से जल जाएगा यह थोरा हमें ध्यान रखना है यह काजू किसमी सब मैं थोरा और डाल दी उसमें जो अच्छा आता है टेस्ट इसका अब गाठा हो जाएगा थोरे दिर में यह हो गया है गाठा बिल्कुल अब मैं ग्यास बंद करके इसको ठंधा होने के लिए रख दूँगी और चीनी मैं अपने हिसाब से थोरा कम ही डालती हूँ आप लोग अपने हिसाब से डाले मैं इसमें दोई बरा चमच डाली हूँ पर आप लोग अपने हिसाब से डाले यह मैं मैदा ली हूँ करीब आधे किलो के आसपास ली हूँ आप यह भी अपने हिसाब से ले और इसम तो हमारा आटा जो है वो घीला हो जाएगा इसमें मैं 1500 ग्राम के आसपास रिफाइंड डाली हूँ क्योंकि इसमें थोड़ा ज्यादा लगता है सौक्ट रहता है तो अच्छा लगता है खाने में इसी लिए इसी तरह पहले पिल्कुल हाथ से हम मिला लेंगे तब पानी डालेंगे ये नहीं की रिफाइंड और पानी दोनों साथ डालें और छीटा मार के थोड़ा थोड़ा ही लगाएंगे आटा एक बार में सारा पानी उसमें नहीं डालेंगे नहीं तो गीला हो जाएगा और थोड़ा टाइट ही इसका बनता है आटा संता है ये ध्यान देना है हमें नहीं तो थोड़ा सा टेस्ट में फरका जाता है इसी तरह से हलके हाथों से आटा गूत लेंगे हम सारा और इसको अब मैं 15-20 मिनट के लिए साइट में रख दूँगी ताकि ये आटा सेट हो जाए और ये है ये ठंड़ा हो गया है बिलकुल इधर हम चासनी बना लेते हैं एक कराही में ये मैं एक गिलास पानी ली हूँ दो सब पचास एमेल के आसपास और इसमें 200 ग्राम के आसपास मैं चीनी डालूँगी मैं कम ही डालती हूँ मीठा इसलिए आप लोग ज्यादा पसंद करते हो तो ज्यादा डालें और इसमें इलाइची 2-3 डाल करके इसको बस चासनी बनाना है हमें कोई तार का इसमें चकर नहीं है कि एक तार या दो तार हो बस नॉर्मल खौला देंगे जब ये चीनी गल जाएगा तो 5-7 मिनट खौला देंगे बस हमारी चासनी तयार है इसमें हमको गाठरा नहीं करना है अगर ये हमारा चीनी गंदा होता तो उपर में जाग जैसा आ जाता तो हम उसमें थोरा सा दूध डाल करके 4-5 चमच उसको साप करते पर हमारा चीनी साप है इसलिए इसकी ज़रूरत नहीं है ये चासनी बन कर तयार हो गया है हम गयासा बन करके इसको बिल्कुल ठंडा नहीं करेंगे थोरा गरम ही रहेगा तो उसी में हम डालेंगे चंदरकला को डाल करके तुरंत निकाल लेंगे छोड़ना नहीं है हमें इस चासनी में तो ये तो अभी बहुत गणम है जब तक हमारा वो चंद्रकला फ्राई होगा तब तक ये नॉर्मल टेंपरेचर से थोड़ा ज्यादा रहेगा जितना का हमें जवरत है उतना ही रहेगा और माले जे ये चासनी हमारी ठंडी हो गई है तो दो मिनट ग्यास ओन करके हम कर ह Ride … toss KRI 548 789 2017 को सकती हम सब्सक्राइब में सब चासहकर के सकती है कटर है कटर हो तो कटर से काट रही हूं मैं ग्लास से काट सकती है, कटर हो तो carbon से काट ही है तो कटर से काट रही हूं इसी तरह सारे को काट ली मैं और अब मैं देखूंगी मैं एक चमच डाल रही हूँ इसमें ज्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि ज्यादा डालने से ये फट जाएगा चंदरकला हमारा इसी लिए और ये उपर से दूसरी पूरी डाल दी मैं इसी तरह और साइड में इसके पान लगा लूँगी ताकि अच्छे से हमारा ठीपक जाये किनारी अगर किनारी नहीं चिश्खका रही गा तो फिर उसमें रिपायड अंदर चला जाएगा या घी जिसमें भी आप फ्राइक करे ओ आपकर निर्भर करता ऊंदर चला जाता है तो नहीं अच्छा होता खाने में इसलिए हम पानी लगा करके कि उसको चिपकाएंगे अब ये हो गया इसको मुझे उतने अच्छे से गुथने नहीं आता है पर मैं कोशिस करती हूं इसी तरह बस एक कोना ले करके थोड़ा थोड़ा करके दबाते चले जाएंगे इसी तरह चारो बगल दबा देंगे गुझिया का ही दूसरा रूप है बहुत जगह तो चासनी में गुझिया को भी डूब होते हैं पर हम लोग नहीं डूबाते ये चंद्रकला को डूबाना ही होता है चासनी में इसलिए सेम वैसा ही है देखिए इसी तरह मैं सारा बना लिए एक साथ बना के रख लिए हैं अब इधर मैं ये घी में बना रही हूँ तो मैं घी ही डाली हूँ आप चाहो तो रिफाइंड में भी बना सकती है खूब तेज गरम नहीं होने देंगे मीडियम ही गरम होगा हमारा घी तो हम डाल देंगे चंद्रकलाइस में सए हारामसे डालेंगे ता कि टोटे नहीं है कि और यह सारा प्रोसे सब मीडियम फ्लेम पर ही करेंगे तेज फ्लेम पर नहीं होगे नहीं हो गया इसको पलट भी दी में तुरं तो हो जाता है क्योंकि पतला ही यह होता है तो ध्यान देना पड़ता है थोड़ा एक बार इसको मैं और पलट दे रही बस हमारा चंदर कलाब बन कर तयार हो गया है इसको अब बस चासनी में ही डूबा करके निकाल लेना है चासनी में डूबा करके छोड़ना नहीं है हमें निकाल लेना है तुरंत डालना है और निकाल लेना है य डाइरेक्ट मैं चासनी में ही डालती चलूंगी और डाल करके मैं निकाल ली थाली में देखे कितना प्यारा कलर लग रहा है देखने में ही और खाने में भी उतना ही टेस्टी है एक बार जरूर आप लोग बनाए और हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सस्क्राइब करें लाइक कॉमेंट भी करें और हो सके तो मेरे वीडियो को सेयर भी ज्यादा से ज्यादा करें और एक बार फेस्बुक पर आ कर देखें कामनास कीचेन के नाम से मेरा पेज है वहाँ भी देखे वीडियो अच्छा लगे तो उसको भी लाइक फॉलो करे धन्यवाद